Good morning all of you. आपके अपने YouTube channel Geography Junction पर मैं Shyam Deora आपका स्वागत करता हूं। आज अपन बात करेंगे मुख्य रूप से Sutlej नदी के बारे में। और Sutlej नदी की जो जानकारी है वो Sutlej नदी कौन-कौन से राज्यों में से गुजरती है, Sutlej नदी पर कौन-कौन से बांध परियोजना बने हुए हैं यानी बांध बने हुए हैं, या Sutlej नदी का जो महत्व है वो राजस्थान के लिए किस प्रकार से है। तो अपन बात करते हैं Sutlej नदी के बारे में। तो देखो, सबसे पहले तो जो Sutlej नदी है इसका जो पौराणिक नाम है, जो अपन कहते हैं पुराना नाम है या जो ग्रंथों में जो नाम मिलता है वो मिलता है आपके सतुंद्री नदी के रूप में, सतुंद्री नदी। और इसकी जो लंबाई है, इसकी जो कुल लंबाई है वो है 1450 यानी 1450 किलोमीटर मान जाती है टोटल लंबाई। और इसकी जो भारत में जो लंबाई है वो 1050 किलोमीटर मान जाती है। भारत में इसकी जो लंबाई है 1050 किलोमीटर मानी जाती है। अब ये जो सत, जो Sutlej नदी है ये मुख्य रूप से ये अपन कह सकते हैं जो तिब्बत है, तिब्बत में एक मानसरोवर झील है, उस झील के पास में राकसताल झील है। मानसरोवर के पास में एक राकसताल झील है या हिमनद है, मानसरोवर झील के हो या तिब्बत के पास में मानसरोवर स्थान है, वहां से जो एक हिमनद है, कई किताबों में कहीं हिमनद लिखा मिलेगा, कहीं राकसताल झील मिलेगा। तो राकसताल झील से ही Sutlej नदी का उद्गम होता है, ये आपको ध्यान रखना। और Sutlej नदी ये मुख्य रूप से सिंधु की जो सहायक नदी है और ये जाकर फिर अरब सागर में मिल जाती है। तो ये ध्यान रखना, राकसताल झील के हो मानसरोवर के पास में या राकसताल हिमनद से Sutlej नदी का उद्गम होता है। अब ये जो Sutlej नदी है ये भारत में प्रवेश हिमाचल प्रदेश, अगर राज्य पूछा जाए तो हिमाचल प्रदेश से करती है। और इसके अलावा Sutlej नदी हिमाचल प्रदेश, पंजाब और ये राजस्थान, यानी राजस्थान में भी इसका विस्तार है। तो ये तीन राज्यों में इसका विस्तार है, हिमाचल प्रदेश, पंजाब और राजस्थान। फिर अपन बात करते हैं, अगर ऐसा पूछा जाए ये भारत में जो प्रवेश राज्य पूछा जाए तो हिमाचल प्रदेश से होता। अगर दर्रा पूछा जाए कि कौन से दर्रे का विकास करती है या कौन से दर्रे से होकर Sutlej नदी भारत में प्रवेश करती है तो ध्यान रखना शिपकिला दर्रा है, स से Sutlej और स से शिपकिला दर्रा। अब इस झील पर तीन बांध बने हुए हैं, बड़ी बड़ी परियोजना। तो देखो, पहली जो परियोजना है यह है आपके नापता झाकरी परियोजना। ये कहां बनी हुई है? हिमाचल प्रदेश में एक परियोजना बनी हुई, नापता झाकरी परियोजना। फिर अपन दूसरी बात करते हैं कि इसमें एक भाखड़ा नांगल बांध बना हुआ। तो अपन ऐसे सामूहिक परियोजना का नाम तो है भाखड़ा नांगल परियोजना, लेकिन भाखड़ा और नांगल दो अलग-अलग बांध हैं। तो देखो, इसका नाम है पहला बांध बना हुआ, जब हिमाचल प्रदेश आते हैं तो पहला बांध बना हुआ भाखड़ा बांध बना हुआ, ये आपके हिमाचल प्रदेश में बना हुआ। और जैसे ही हिमाचल प्रदेश से बाहर आते हैं पंजाब की सीमा में, तो पंजाब की सीमा में एक बांध बना हुआ है नागल बांध। तो आपको ये ध्यान रखना, भाखड़ा बांध तो हिमाचल प्रदेश में बना हुआ है और नागल बांध है जो आपका कहाँ बना हुआ, पंजाब में बना हुआ। और ये आके जाकर क्या हो जाती है, इसी सतलज नदी में एक नदी ऊपर से और एक नदी आती है व्यास नदी। व्यास नदी व्यास कुंड से आती है। व्यास नदी कहां से आती है? व्यास कुंड से होकर आती है हिमाचल प्रदेश में। इसका भी उद्गम हिमाचल प्रदेश में व्यास कुंड से होकर, और यहां पर एक दर्रा आता है रोहतांग दर्रा। तो यह भी ध्यान रखना है कि रोहतांग दर्रा, रोहतांग दर्रे से किस नदी का, व्यास नदी रोहतांग दर्रे से होकर ये आगे बढ़ती है। और देखो इस व्यास नदी पर भी दो परियोजना, दो बड़े बांध बने हुए हैं। तो ये बांध है, एक है आपका पोंग बांध, पोंग बांध, और दूसरा है पंडोह बांध। पोंग और पंडोह दो बांध बने हुए हैं और दोनों ही बांध कहां पे हैं ये आपको ध्यान रखना, दोनों बांध हिमाचल प्रदेश में है। और ये व्यास नदी आगे जाकर हरी के बैराज यानी पंजाब में रोपड़ नामक स्थान पर, या हरि अपन कह सकते हैं पंजाब राज्य में हरी के बैराज नाम से जो बांध बना हुआ दोनों नदियों के संगम पर, दोनों नदियों का जब संगम होता है हरी के बैराज पंजाब में। और ये हरी के बैराज क्यों प्रसिद्ध है अपन के लिए, राजस्थान के लिए? क्योंकि हरी के बैराज यानी पंजाब से आगे जब ये नदियों का संगम होकर आगे जब पानी जाता है तो इसी हरी के बैराज से आपकी जो इंदिरा गांधी जो नहर परियोजना है वो यहाँ से निकाली गई है हरी के बैराज से। तो ये हरी के बैराज इसलिए प्रसिद्ध है क्योंकि यहाँ से इंदिरा गांधी नहर का उद्गम स्थान है। तो ये आपको ध्यान रखना, हरी के बैराज कहाँ पे है, पंजाब में। तो आज हमने पढ़ा मुख्य रूप से सतलज नदी के बारे में। सतलज नदी का पुराना नाम सतुंद्री है। इसकी कुल लंबाई साढ़े चौदह सौ किलोमीटर है। इसमें से एक हज़ार पचास किलोमीटर, साढ़े चौदह सौ में से एक हज़ार पचास किलोमीटर भारत में है। और सतलज नदी हिमाचल प्रदेश से भारत में प्रवेश करती है राक्षसताल झील से होकर। और ये ध्यान रखना, ये दर्रा पूछे तो शिपकिला दर्रा, और इस पर नांगल और एक आपका भाखड़ा, दो बांध, बड़े बांध बने हुए हैं। और इस नागल और भाखड़ा बांध के पीछे यहाँ पर एक सरोवर भी है, एक कृत्रिम झील भी है, गोविंद सागर जो झील है वो यहाँ पर भी बनी हुई है। तो जो पीछे कागदी पिकअप बांध यानी किसी भी जो बड़े बांध होते हैं उनके पीछे एक छोटा सा और जलाशय बनाया जाता है, तो यहाँ पर भी एक जलाशय। तो आपको ये ध्यान रखना है सतलज नदी के बारे में जानकारी। अगर हम आप हमारा वीडियो अगर पसंद आया आपको तो आप इसको अधिक से अधिक शेयर जरूर करें अपने दोस्तों के साथ में, और हम इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आप हमेशा अपनी पढ़ाई को निरंतर जारी रखें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। धन्यवाद।